गोवा में पचास में भारती अंतराश्टिये फिल्म फेस्टिवल का रंगा रंग कारिक्रम के साथ समापन हुआ इस फेस्टिवल में मशूर संगीत कार इलिया राजा को लीजेंड्स ओफ इंडिया श्रेणी में समानित किया गया अभिनेता प्रेम चोपड़ा और अर्विन स्वामी और असम की फिल्म निर्माता मंजू बोहरा को भी समानित किया गया सरफ्षेश्ट फिल्म के रूप में पार्टिकल को पुरुष्कृत किया गया समापन समारो के दोरान के इंडिये परियावरा और वन राजय मंत्री बावल सुप्रियो और गोवा के राज़पाल सत्यपाल मलिक मुख्य मंत्री प्रमोज सावन्त मोजूद रहे इतना ही यादगार रहा इफ्षी 2019 के समापन समारो में एक भादस्ष्वेश्ट भारत फीम की जलक देखने को मिली इस बौके पर मश्चूर संगीतकार इलाई राजा प्रसित असम्या फिल्म निर्माता जू बोहरा दिग तब चोप और अर्विंद स्वामी को सम्मानित किया गया गोवा के राजिपाल सतिपाल मलिक ने फिल्म जगस से अहवान किया कि वो अपनी फिल्मों में सामाजिक मुद्दो को भी शामिल करें अब जो हमारे समाज की जो विसंगती है, जिस में गुर्बत है, नौजवानों का स्ट्रगल है, अपनी फिल्मों में इनके उपर हमला करिये, नौजवानों की मदद करिये, किसानों की मदद करिये, उस से समाज पे असर होगा और समाज जरूर बदलेगा. The respect and ex-defense minister of India's late Shri Manohar Parikar and who was served as the Goa chief minister was instrumental in making the IFE synonymous with Goa. One of its main dream for Goa was to make the state heaven for the film industry. We hope in coming years we are able to fulfill this dream. I feel elated to announce that in the prestigious 50th edition of the IFFI IFE 190 films were screened from 76 different countries among those were 90 Indian premieres, 6 world premieres and 11 Asian premieres. Samapan Samaharu के दौरांद Goa के मुख्यमंतरी प्रमोस सावंत ने स्वन मयूर पुरसकार प्रदान किये. सर्वस्रेश्ट फिल्म के लिए गोल्डन पीकोक अवार्ड ब्लेज हैरीसन दौरा दर्देशीत और एस सिर्फियालों दौरांद निर्मित फिल्म पार्टिकल्स को दिया गया. पेमस सेडन को उनके फिल्म बैलून के लिए विशेश जूरी अवार्ड मिला. भार्टी निर्देशक लीजो जोस पेहली सरी ने अपनी फिल्म जली कट्टू के लिए सर्विस्वेश निर्देशक का पुरसकार जीता. इसके अलावा विशेख शार द्वारा निर्देशित फिल्म खलारों का विशेश उल्ले किया गया. इस भार के समारों के दौरां तीस से अडिक मास्टर क्लास और चर्चा के सत्र आयुजित किये गए प्रसीद संगीतकार इलाई राजा, प्रसीद निर्देशक जौन बैली, अभिनिता प्रसेन जीत सेन और निर्देशक मदूर भंडार कर मास्टर क्लास सत्र में भागिदारी करने वालों में शामिल रहे थे. अनिल कपूर, इम्त्रियाज अली, तापसी बनू और सुभाश भई जैसे फिल्म कलाकारों और निर्माताओं के साथ फेस आफ सत्र दर्शक उने काफी पसंद किया. The 50th edition also had many firsts like Master Frames, Golden Peacock Retrospective, Restored Indian Classics, Soul of Asia, Konkani Films Package, and Retrospective of Indian New Wave Cinema. Mahasaf ke Nireshak Chaitanya Prasad ne dhanyavad jyapan prasut kia. We come to the conclusion of the closing ceremony. It is the fulfillment of a dream, a dream that we began many months ago, a dream to live up to the expectations of people, to stand together as far as excellence of cinema is concerned. In 2019, especially the 50th edition, if he has been immersed, submerged in cinematic excellence. .